वेडी गूड इवनिंग फ्रेंड्स दिस अमिनास सम्थिंग लेक्ट्रोनिक सर्किट्स और मैं आज आपको आडीनो प्रोग्रामिक के बारे मताने जा रहा हूं आडीनो क्या है आडीनो एक एक बॉर्ड है जिस पर एक मैगर कंटूरर लगा होता है यह अलग अलग तरह के मैगर कंटूरर अलग तरह के बॉर्ड पर लगे होते हैं जैसे कि आडीनो मेगा पर एड्मेगा पची सो साथ लगा होता है आडिनो यूनो पे एड मेगा 328 की लगा होता है इस तरह से और भी अलगा तरह ये आडिनो बूर्ट्स मार्केट में अवलिबिल है जैसे कि आडिनो टाइनी आडिनो मेगा आडिनो यूनो आडिनो मेगा कुछ इस थरीके से देखता है आडिनो मेगा को हम इस अपने टूट्रल में यूज करेंगे इस टूट्रल में मैं आपको रिखांगों कि एलेटी को किस तरह से ब्लिंक करवाया जा सकता है यूजिंग आडिनो मेगा इस टूटरिल के लिए आपको चाहिए आडिनो मेगा कुछ जंपर वायर्स एक ब्रैड बोर्ड और एक LED और आपको सौफ्टर में चाहिए आडिनो आडिनो जो आपकी इंटरनेट से डाउनलोड करके इस्तॉल कर सकते हैं यह बिल्किल फ्री है और इसकी आपको कोई कॉस्ट नहीं लगेगी आडिनो आडिनो आडि गूगल में टैप करें और इस लिंक से आप Arduino ID के ऑफिशल पेज पर जा सकते हैं यह पेज खुल चुका है और आप देख रहे हैं कि इस से आप Windows, Linux, Mac किसी भी सिस्टम के लिए Arduino ID डाउनलोड कर सकते हैं और इस्टॉल कर सकते हैं मैं Windows 7 में यह इस्तमाल कर रहा हूँ यह जो कि मैंने अल्रेडी स्टॉल कर रखा है तो बिना स्टॉल किये मैं अब आपको Arduino ID में किस तरह से प्रोडाम लिखना है वो बताऊँगा उससे पहले मैं आपको LED किस तरह से लगानी है Arduino मेगा के साथ वो बताऊँगा Arduino मेगा की तेरवी पिन पे आपको LED की बड़ी वाली पिन जो पॉस्टर पे नहीं वो लगानी है जो रिस्टंस के थो आइडियो के तेरवी पिन पे लगी होगी Arduino के छोटी पिन ग्राउंड पिन है उसको आप Arduino मेगा की ग्राउंड पे लगा सकते हैं इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि Arduino UNO दिख रहा है आपको लेकिन असल में मैंने इस टूटल में Arduino Mega का इस्टमाल किया है अब देखते हैं कि Arduino ID में आपको क्या कोड लिगना है जिससे ये LED आपको बिलिंक करती हुँ दिखाई पड़ेगी Arduino ID खोलीजिए फाइल पर जाएए New option पर क्लिप करिए और आपके सामने की नहीं फाइल खुल जाएगी इसमें आप देख रहे हैं कि वाइट सेटप और वाइट डू नाम से दो फंक्शन पहले से बने हुए है वाइट सेटप में Arduino का प्रोग्राम का एक बार ही होता है और वाइट गूप में ये continuously repeatedly control होता है तो अब देखते हैं किस तरह से प्रोग्राम लिखा जाएगा अब मैक्रों के help से तेदवी पिन को define कर सकते हैं अब आपको तेदवी पिन का mood set करना है mood set करने का मतलब है कि Arduino में input और output दो mood होते हैं ऐसे output set करूँगा ताकि signal Arduino Mega से LED को जा पाए ये मैंने set कर दी है अब मैं किस तरीके से इसको LED को glow और off करूँगा ताकि ये जलती और बुस्ती दुखाई पड़े जिसे हम blink कहते हैं अंग्रेजी में तो सबसे पहले मैं उसको कुछ millisecond के लिए on रखूँगा और उसके बाद कुछ millisecond के लिए off कर दूँगा तो आपको जब ये continuously कुछ देर on होते वह दिखाई पड़ेगी तो आपको ये blink करते वह दिखाई पड़ेगी उसके लिए एक function यूज किया जाता है जिसे हम digital write कहते हैं इसके दो argument है एक तो pin या पर उसका variable और दूसरा होता है हाई या लो हाई का मतलब पांच वोट चला जाएगा LED की हो और लो का मतलब 0 वोट जाएगा अब जैसे कि आप जानते हैं कि ये आडिनों बहुत तेजी से एक instruction से दूसरे instruction बजाता है तो आपको कुछ देर इस पिन को हाई रखना पड़ेगा ताकि आपको LED जलती दिखाई पड़े क्योंकि हमारी आख सौ मिली सेकंड से कम किया difference को नहीं देख सकते तो मैं इसको पांथ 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 सौ मिली सेकंड के लिए और जाने देता हूं अब इसके बाद मैं इसको आफ कर देता हूं और वो पिन लो रहेगी 500 मिली सेकंड के लिए यह प्रोग्राम कम्प्लीट हो चुका है अब इसे आप फाइल के नीचे एक टिक मार्क मना हुआ तो क्लिक करिए और फाइल का नाम सेव कर दीजिए अब यह कंपाइल हो रहा है अब आडिनो बोर्ड को यूएस्बी केबल से लैप्टॉप के केबल पर लगाई यूएस्बी बोर्ड पर लगाई है और इस बटन पे क्लिक करिए जो की दाइने हाथ पे पॉइंट करता हुआ एक एरो है इससे आपका प्रोग्राम आडिनो बोर्ड में अप्लोड हो जाएगा और आपको LED जलती और बुस्ती हुई दिखाई पड़ेगी तो यह टूटोरल यहीं भी खतम होता है अगर आपको टूटोरल अच्छा लगा है तो प्लीज इससे लाइक करें यूट्यूब पर और सब्सक्राइब करें और वीडियोज के लिए रन्ने वाल झाल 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 झाल